आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चेनल नर्सिंग रिव्यूज एंड क्यूज में दोस्तो आज एक बार फिर से आपके लिए हम लेकर आए हैं बिलकुल लेटेश्ट वेकेंसी दोस्तो आज की वेकेंसी के बारे में हम इस वीडियो में जाने पूरी इंफॉर्मेशन हमारे साथ वीडियो में बने रहे हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना दोस्तो तो आज के वीडियो में हम क्या क्या जानने वाले हैं सबसे पहले हम जानेंगे वेकेंसी कहां से निकाली गई है और इसमें कितनी पोस्ट होने वाली है क्या ओल इंडिया के कंडेडे अप्लाए कर सकते हैं या नहीं और साथ में दोस्तों आपको क्या फीज पे करनी होगी और आपको कैसे अप्लाए करना होगा तो सभी इंफॉर्मेशन एक यूडियो में मिलने वाली है हमारे साथ बने रहे हैं दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं वेकेंसी कहां से निकाली गई है वेकेंसी होने वाली है पनवेल महानगर पालिका तो पनवेल जो है वो मुंबई महराष्टर में इस्तिते तो पनवेल से यहाँ पर आपके लिए वेकेंसी रिलिज की गई है अब आपको बताएंगे कितनी पोस्ट होने वाली है तो पोस्ट यहाँ पर है 377 जिसमें A, B, C, N, Group, D, तीनों के लिए चारों के लिए यहाँ पर पोस्ट है अब किसकी कितनी पोस्ट है और केसे आपको एपलाई करना है और दोस्तो इसके साथ ही हम बताते हैं आपको यदि नोटिफिकेशन चाहिए तो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप पर जा सकते हैं उसका लिंक अमने वीडियो के डेस्किप्शन में दिया हुआ है दोस्तो टेलिग्राम ग्रूप पर जाकर आप पुरा नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं वेकेंसी बिलकुल फेट नहीं है जैसा कि कई वेकेंसी के लिए हमें कमेंट मिल रहे हैं कि वेकेंसी फेट है तो उस तो हमारी एकी बताई गई वेकेंसी फेट नहीं है तो फुल नोटिफिकेशन के लिए अभी जोइन कर ले टेलिग्राम ग्रूप अब आगे हम बात करेंगे इसमें कितनी किसकी पोश्ट होने वाली है तो सबसे पहले यहाँ पर Medical Officers के लिए 5 पोश्ट है जिसमें MBBS मांगा गया है Public Health Nurse के लिए 2 पोश्ट है जिसमें BSC Nursing यहाँ पर मांगा गया है Additional Nurse के लिए यहाँ पर पोश्ट है जो की साथ होने वाली है जिसमें GNM एपलाई कर सकते हैं इसके बाद Hostess की Vacancy है यानि की एनम की रहने वाली है 25 पोश्ट जिसमें एनम एपलाई कर सकती है Junior Engineer के लिए यहाँ पर 31 पोश्ट दी गई है इसके साथ ही Junior Clerk की विहाँ पर पोश्ट होने वाली है तो यहाँ पर आप पूरी वेकेंसी की और डिटेल पाने के लिए टेलिग्राम गूर्प पर जाए और नोटिफिकेशन देख ले यहाँ पर 18 से 45 साल तक के कंडेड एपलाई कर सकते हैं आपका सेलेक्शन प्रोसेस की अदि हम बात करें तो यहाँ पर आपका सेलेक्शन प्रोसेस जो है रिटर इंटर्व्यू पर होने वाला है और साथ में आपका वेरिफिकेशन होगा सेलेरी की बात करें तो यहाँ स्टार्टिंग 15,500 से है और 1,77,500 तक पेमेंट दी गई है इसमें बात करें नर्स की और स्टाफ डर्स की अनम की तो यहाँ आप नोटिफिकेशन पर देख पाएंगे तो यहाँ पर जनरल कंडेट के लिए फीज जो पे करनी होगी वो A और B गरूप को 1000 रुपीज और रिजर्ट कंडेट को 900 रुपीज तो हमारा जो है B गरूप है तो आप यहाँ फीज देख सकते हैं C गरूप के लिए अंपर अलग फीज दी गई है और D गरूप के लिए अलग फीज दी गई है तो यहाँ पर आपको ए एपलाए कैसे करना है तो ओफिचल साइट पर जाना होगा notification आपको पूरा पढ़ लेना है इसके बाद online आपको apply करना होगा registration आपको mail id से करना होगा और password create करना होगा fill out the complete information in the application form जो भी information वो मांगता है सारी आपको fill out कर लेनी है upload, scanned copies and documents आपको जो भी documents यह मांगता है वो upload करने होंगे application fees pay करनी होगी देना आपका यहाँ पर application form finally submit हो चुका होगा तो यहाँ पर आपको apply का तरीका बता दिया है apply कर सकते हैं 13 जुलाई से 17 अगस्त तक यानि कि आपकी जो है last date नजदी है 17 अगस्त तो जल्दी apply कर दें दोस्तों यहाँ पर आप notification ओनलाइन लिंक किया दी चाते हैं तो सभी के लिए आप टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर लें उसका लिंक अमने वीडियो के description में दिया हुआ है तेंक्य दोस्तों सुप्रेंट्स अभी तक आपने हमारा चिनल सब्सक्राइब नहीं किया है nursing reviews एंड क्यूज को तो दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइकन प्रेस करकर ओल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक करें ताकि दोस्तों सभी नोटिफिकेशन की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे इसके अलावा दोस्तों हमारे एक और यूटुब चैनल है जिसका नाम है Medi Study IQ दोस्तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं आप important videos medicine से related आपको हम डालते हैं यहाँ emergency drug से related वीडियो डाला गया है दवा यानि की जो medicine से उनमें IP, BP और USB का क्या मतलब होता है यहाँ पर लिखा गया है IV cannula का पूरा detail में वीडियो बनाया गया है दोस्तों तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले